जब मैंने अपने भारती वाइव सेना की तयारी स्टार्ट की थी तो उस समय काफी लोगों ने डीमोटिवेट करने की कोशिज की, काफी लोगों ने गिराने की कोशिज की, काफी लोगों का कहिना था कि तुमसे कुछ नहीं होगा. लेकिन मैं अपने विश्वास पर अपने सपने पर अडिग रहा और आज मेरा भारती वाइब सेना में चौहन हुआ है जहिन दोस्तों मेरा नाम दुर्गेश सिंग है मैं उत्तर प्रदेश के मेठी जिले से बिलॉंग करता हूँ मैं फादर एक एक सविसमेन रहे हैं इंडे नेवी में और इस समय वो गवर्मेंट टीचर हैं उन्होंने ही मुझे भारती वाइब सेना का सपना दिखाया था बचपन से ही और उनके ही एफर्ट की वज़ा से और मेरी माता के एफर्ट के वज़ा से ही मैं आज यहां तक पहुचा हूँ मैंने अपने एर फोर्स की तयारी वोर्यस डिफेंस अकैडमी से की थी जहां पे मुझे डारेक्टर गुलाव सर और हमारे जीडी के टीचर जो की हर वक्त हम लोगों के लिए उपस्थित रहते थे सुरेंद बहादूर सर उन दोनों के एफर्ट की वज़ा से आज हम लोग इस काबिल बने हैं कि भारती वाइफ सेना में हम लोग का चैन हुआ है जब मैंने अपने भारती वाइफ सेना की तैयारी स्टार्ट की थी तो उस समय काफी लोगों ने डी मोटिवेट करने की कोशिस की काफी लोगों ने गिराने की काफी लोगों का कहना था कि तुमसे कुछ नहीं होगा लेकिन मैं अपने विश्वास पे अपने सपने पर अडिग रहा और आज मेरा भारती वाइफ सेना में चैन हुआ है तो मैं सारे स्प्रेंट से ही कहना चाहूंगा कि आप अपने जजबे दूसरे अटेंट में सफलता मिली दूसरे अटेंट में मेरे सिर्फ आधे नंबर कम थे उस समय मेरा बहुत ही बुरा वक्त चल रहा था जब मेरा रिजल्ट आया था लेकिन उसके बाद मैंने उन सब चीजों से सीखा और आगे चलके मैंने अपने अगले प्रयास में उन च दिफेंस अकेडमी की टीम हमारे डारेक्टर गुलाव सर और सुरेंद बहादुर सर और पूरी वारेस दिफेंस अकेडमी की टीम को मैं धन्यवाद करना चाहता हूं थैंक यू जय है जय भारत कर्णाइए थैंक यू पर ठागेष जाढ़िड़ सीजय कर दो işएंक नintéजय की टागेर लिफेंस अवीचे आगे जन चाहता हूं जय है झाल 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 झाल